अगर आपको रात में नींद न आने की समस्या रहती है या फिर आपको कब्ज की प्रॉब्लम रहती है तो करें ये उपाय। नमस्कार दोस्तों, ayurvedic naidisha में आप सबका स्वागत है। हमारे देश जड़ी बूटियों का देश है। दोस्तों, यहाँ एक साधारण सा दिखने वाला पौधा भी औषधि गुणों का भंडार होता है। ऐसे ही आयुर्वेद में कई जड़ी बूटियां हैं जो कि हमारी कई तरह की बीमारी को दूर करने का काम करती हैं। ऐसा ही एक पौधा है अरंडी का पौधा। अरंडी का पौधा औषधि गुणों का भंडार होता है। इसके पत्ते, बीज और टहनियां इतनी गुणकारी होती हैं कि आप सोच भी नहीं सकते होंगे। अरंडी का पौधा हाँ आपको नदी किनारे खेत खलियान में बड़ी आसानी से मिल जाएगा। अगर आप अरंडी के पत्ते और बीजों का सही से इस्तेमाल करते हैं तो ये आपकी चोट को तो ठीक करेगा ही, साथ ही आपको कब्ज की समस्या से भी छुटकारा दिलाएगा। और यदि आपके शरीर में दर्द रहता है तो इस तरह की कई समस्या को दूर करने में भी अरंडी का पौधा काफी फायदेमंद माना गया है। तो आज के वीडियो में हम जानेंगे कि अरंडी के पत्ते हमारे लिए कितने गुणकारी हैं। तो बने रहें दोस्तों वीडियो के अंत तक। चोट लग जाने पर कई बार आपने देखा होगा खेलते वक्त या फिर काम करते वक्त आपके हाथ पैर में मोच आ जाती है, जिसके कारण आपको चलने में काफी परेशानी होती है और मोच वाली जगह पर सूजन आ जाती है, जिसके कारण आपको काफी दर्द भी होता है। आप कई तरह की मेडिसिन लेते हैं परंतु आपको कोई फायदा भी नहीं होता। आप इस समस्या को दूर करने के लिए अरंडी के पत्तों का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके लिए आपको अरंडी के पत्तों को एक तवे पर अच्छी तरह से गर्म कर लेना है और इसके ऊपर थोड़ी सी हल्दी और सरसों का तेल डालकर इसे अच्छे से गर्म कर लें। अब हल्का गुनगुना होने के बाद आप इसे अपनी सूजन वाली जगह पर बांधें और रात भर के लिए इसे छोड़ दें। आप देखेंगे कि आपको दर्द और सूजन में काफी आराम मिला है, क्योंकि हल्दी चोट को हटने का काम करती है और अरंडी के पत्तों की तासीर काफी गर्म होती है, जो कि आपकी सूजन को दूर करने का काम करती है। इसलिए अगर आपके पैर में मोच आ जाए या फिर आपके पैर का मांस फट जाता है तो अरंडी के पत्ते आपके लिए काफी गुणकारी माने गए हैं। कब्ज को करे दूर। अगर आपको कब्ज की समस्या रहती है और आप इस समस्या से काफी परेशान हैं तो इसके लिए आप अरंडी के पत्तों को सुखाकर इसका एक चूर्ण तैयार कर लें। अब इस चूर्ण को रात को सोने से पहले गुनगुने पानी के साथ खाएं। आप देखेंगे कि सुबह आपका पेट अच्छे से साफ होगा और साथ ही आपकी कब्ज की समस्या भी समाप्त हो जाएगी। नींद न आने की समस्या। कई बार अधिक तनाव के कारण आपको नींद न आने की समस्या होती है, जिसके कारण आप कई तरह की मेडिसिन का सहारा भी लेते हैं। अगर आपको रात को नींद न आने की समस्या है तो आप इसके लिए अरंडी के पत्तों का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके लिए आपको तेल में अरंडी के पत्तों को गर्म कर लेना है। तेल को जब तक गर्म करते रहें जब तक कि अरंडी के पत्तों के गुण तेल में समाहित न हो जाएं। अब आपको तेल को गुनगुना करके अपने सिर पर मालिश करनी है। ऐसा करने से आपको रात में अच्छी नींद आएगी। तो ये थी दोस्तों अरंडी के पत्तों से जुड़ी एक महत्वपूर्ण जानकारी। उम्मीद करते हैं जानकारी की पसंद आए और पसंद आए और दोस्तों ये जानकारी आपको काम की लगे तो इसे अपने दोस्त और फैमिली में शेयर करें ताकि उन्हें भी इसका फायदा मिल सके। तब तक के लिए दोस्तों मिलते हैं एक नई वीडियो में। जय हिंद दोस्तों।